मॉर्निंग, sharda sadan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। लास्ट चैप्टर के अंदर है हमने पढ़ा था एल्कोहल का निर्माण, पढ़ लिया था भाई। आज हम स्टडी करेंगे किसके बारे में? फिनॉल के बारे में। किसके बारे में? फिनॉल के बारे में। और फिनॉल में थोड़ा सा अपन पढ़ भी चुके हैं पहले, कहाँ पे? एल्किल हैलाइड वाले में। तो इसमें सबसे पहला आपका होगा एल हेलो एरिन से। किससे? फर्स्ट मेथड होगा आपका किससे? हेलो एरीन से। हेलो एरीन से। देखिए भाई, हेलो एरीन तो जानते हो, लास्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं अपन। देखिए हेलो एरीन मतलब बेंजीन के ऊपर क्या जोड़ दिया जाए? हेलोजन, डायरेक्टली रूप से। ये लो सर, ठीक है। इसकी रिएक्शन हम किससे करवाएंगे भाई? सोडियम हाइड्रोक्साइड से। किससे? सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवा दो। किससे करवा दें? सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवा दो। तो सिंपल सा दिख रहा होगा तुम्हें कैसे क्या करवाना है, बताओ, दिख रहा है इजी तरीके से। क्या होगा? Cl हटके क्या जुड़ जाएगा वहां पे? OH जुड़ जाएगा। क्या जुड़ जाएगा? OH जुड़ जाएगा। सिंपल सा तरीका तो ये है। लेकिन अगर मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग करते हैं अपन बात, किसके मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग करते हैं, तो पहले इसमें ये नहीं जुड़ता, इसमें क्या जुड़ता है कि यहाँ पे ONA जुड़ जाता है। यहाँ पे कौन? HCl। यहां से ये जो टूटता है ना, जो बेस लिया आपने, क्षार लिया है, इस क्षार का क्या है, कौन सा बंध टूटेगा? कौन सा बंध टूटता भाई? OH बंध टूटता है। कौन सा बंध है? OH बंध। ये टूटेगा यहां से और ये यहां से टूटेगा, तो बताओ क्या होगा? अरे यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल पार्ट कौन सा हो जाएगा? ये न्यूक्लियोफाइल है, ये न्यूक्लियोफाइल पार्ट कौन सा हो गया इसका? NaO, sodium oxide, और H बाहर निकल जाएगा इलेक्ट्रोफाइल के रूप में। तो यहाँ पे बनेगा क्या भाई हमारा? ONA, ठीक है। फिर HCl तो बाहर निकल जाएगा तुम्हारा। अब कुछ नहीं करना, वापस से एसिड से रिएक्शन करवानी है। क्या रिएक्शन करवानी है? एसिड से रिएक्शन। एसिड से रिएक्शन करवाएंगे भाई, वो HCl से करवा दो, एसिड पड़ा है इसके अंदर, तो वापस से क्या होगा बताओ? किसको बाहर निकाल दूं? NaCl बाहर निकल जाएगा। क्या बाहर निकल जाएगा? NaCl। क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा? OH, ठीक है। ये लो, ये क्या बन गया तुम्हारा? फिनॉल। ये तो मैकेनिज्म की कहानी है सीधी, लेकिन हमें इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमें तो रिएक्शन देगा तो रिएक्शन करने से मतलब है। तो आपको सीधा याद रखेंगे क्या कि ये आपका फिनोल है, क्या भाई ये, सॉरी ये क्लोरोबेंजीन है, और इस क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन किससे करवा देंगे? NaOH से। बस ज्यादा से ज्यादा शो करो तो यहाँ पे लिख देना एसिडिक मीडियम। क्या लिख देंगे? Acidic medium. अब सिंपल सा तरीका आपके पास है याद करने के लिए, आप क्या करोगे भाई, इसको क्या करोगे, ये निकाल दो बाहर, ठीक है, OH जुड़ जाएगा एसिडिक मीडियम के अंदर। तो अब आप चाहो तो ऊपर वाली रिएक्शन याद रखने की कोई जरूरत है नहीं है, आप इससे भी काम चला सकते हैं। और क्या बन गया भाई, ये फिनॉल बन गया। क्या बन गया? फिनॉल बन गया। आ गया समझ में? <clears throat> हो गया। तो ये आपका फिनॉल हो गया। फिनॉल की पहली रिएक्शन आपकी कंप्लीट हो गई है। क्लियर है? बताइए, आ गया समझ में? नेक्स्ट रिएक्शन हम बात करते हैं किसके, हमने बहुत सारी रिएक्शन की है अलग अलग तरीके से, ठीक है। बेंजोनिक, बेंजीन सल्फोनिक अम्ल से, किससे? बेंजीन सल्फोनिक अम्ल से सेकंड रिएक्शन करते हैं। देखिए बेंजीन सल्फोनिक अम्ल से, सिंपल सा तरीका है भाई। बेंजीन की रिएक्शन किससे करवा दें? H two S O four से करवाई थी हमने, हैं, सल्फोनेशन करवाया था हमने, करवाया था ना, उससे क्या बन जाएगा? बेंजीन सल्फोनिक अम्ल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? बेंजीन सल्फोनिक अम्ल बन जाएगा। लो सर, तो बना के बताऊं या सीधा लिख दूं? सीधा लिख दूं? लो तो देखो, ये बेंजीन है, इसके ऊपर क्या जोड़ दूं भाई? अरे बेंजीन की रिएक्शन, बेंजीन में से क्या निकला था? H और उसका OH, दोनों मिलके वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल गया था, और इसके ऊपर क्या जुड़ गया था? HSO3। क्या जुड़ा था? HSO3। ये जुड़ा था क्या? अरे ये जुड़ा था, इसी को तुमने क्या कहा था? बेंजीन के ऊपर सल्फोनिक अम्ल जुड़ गया, तो क्या कह दिया? बेंजीन सल्फोनिक अम्ल। अब बेंजीन सल्फोनिक अम्ल की रिएक्शन वापस से किससे करवानी है? वही NaOH आ जाएगा। वही क्या होगा तुम्हारा सारा प्रोसेस जो पीछे वाली रिएक्शन में किया है ना तुमने, वही करना है। क्या करना है? वही करना है भाई। इसकी रिएक्शन किससे करवा दें? NaOH से। तो NaOH से करवाएंगे तो क्या होगा बोलो? अरे जल बाहर नहीं निकलेगा, वापस से यहाँ H की जगह कौन आ जाएगा? Na आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Na आ जाएगा। तो क्या बन जाएगा?
NaSO3। फिर वापस से दोबारा से इसकी रिएक्शन उसी से करवा दो, NaOH से करवा दो। किससे करवा दें? NaOH से। NaOH से करवाएंगे तो इसमें से बाहर क्या निकल जाएगा? सोडियम सल्फाइट Na2SO3, और OH कहाँ जुड़ जाएगा? बेंजीन के ऊपर जुड़ जाता है। तो यहाँ पे बन गया क्या हमारे पास? OH, और बाहर क्या निकल गया भाई? Na2SO4, 3 आएगा, 3 आएगा, सोडियम सल्फाइट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Sodium sulphite. मतलब सीधा सीधा सा सारी रिएक्शन वही है, और हर रिएक्शन में एक ही पार्टिसिपेट कर रहा है तुम्हारा। कौन कौन भाग ले रहा भाई? ये लो सर, फिनोल में तो ये याद रख लो, फिक्स कर लो, फिनोल के निर्माण में हर जगह यही आएगा, जबरदस्ती ये घुसे घुसेगा। क्या आएगा? NaOH। पहले रिएक्शन। और अगर ये भी देखना चाहो तो ये कैसे बना, तो ये भी आप कर सकते हो। कैसे? जैसे हमने देखा था ये बेंजीन है, इसकी रिएक्शन कैसे करवा दूं भाई मैं? H2SO4 से। तो क्या बना था हमारे पास? ये बना था क्या? इसमें से क्या बाहर निकला गया था? H2O बाहर निकल गया था, बेंजीन सल्फोनिक अम्ल का निर्माण हो गया था। बेंजीन सल्फोनिक अम्ल की अभिक्रिया किससे करवाएंगे? NaOH से। तो क्या बन जाएगा? हाइड्रोजन हट जाएगा, उसकी जगह कौन आ जाएगा? सोडियम आ जाएगा। अब वापस से NaOH से करवाएंगे तो क्या हो जाएगा? Na2SO3, sodium sulphide बाहर निकल जाएगा। अरे ये बाहर निकल जाएगा तुम्हारा, ये लो, ठीक है, और OH जुड़ जाएगा। हमें क्या चाहिए था? फिनोल। क्या चाहिए था भाई? फिनोल चाहिए था। बन गया फिनोल। क्लियर है भाई? बोलिए। नेक्स्ट आपका है थर्ड अभिक्रिया, कौन सी? तीसरी अभिक्रिया है तुम्हारी बेंजीन। देखो ये एक तरह से कहें तो ये रिपीट हो रहा है तुम्हारा, पिछला चैप्टर की रिएक्शन है वो सारी रिपीट हो रही है इसके अंदर। बेंजीन डाइएजोनियम, बेंजीन डाइएजोनियम लवण बनाया था क्या भी? डाइएजोटीकरण रिएक्शन से बनाया था। फिर आपने क्या किया था, उसके अलग अलग रिएक्शन करवाई थी, CuCl2 से करवाया था, CuBr2 से करवाया था, KI से करवाई थी, डाइएजोनियम साल्ट की करवाई थी क्या? अलग अलग अपने एरिल हैलाइड बनाए थे, बनाए थे। तो सेम वही प्रोसेस चलेगा वहां पे। आप देखो <clears throat> ये लीजिए सर, ये आपके पास क्या है भाई?
N two C L. क्या है ये तुम्हारा? बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड है। क्या है? बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड है। किसके रिएक्शन करवाएंगे? NaOH। फिक्स बता रही है, फिक्स है इसके अंदर। किससे रिएक्शन करवानी है? NaOH से करवा दो या वाटर मॉलिक्यूल से करवा दो, एक ही बात है। गर्म कर दो इसको। भैया आप किससे करवाना चाहो? जो आपको NaOH से करवाना चाहते हो तो NaOH से करवा दो, और अगर इसकी जगह आप किससे करवाना चाहते हो, अगर ये नहीं लेना चाहते हो तो आप क्या ले सकते हो? H2O भी ले सकते हो, एक ही बात है। और इसको क्या करना पड़ेगा हमें? हीट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? हीट, गर्म करना पड़ेगा। सिंपल सा है। क्या होगा रे इसमें? N2 गैस बाहर निकल जाएगी। क्या निकल जाएगी? N2 गैस बाहर निकलेगी। देखो सर ये लीजिए, सबसे पहले तो आप इसको बाहर निकालो, N2 गैस बाहर निकल गई। और अब आप इसमें से NaOH लेते हो तो क्या निकल जाएगा? NaCl बाहर निकल जाएगा, और H2O लेते हो तो HCl बाहर निकल जाएगा, और इसके ऊपर क्या जुड़ जाएगा? OH। तो यहां पे बोलो क्या निकालूं? HCl कब है? जब H2O ले रहे हो, और NaOH लोगे तो, तो दोनों लिख दो क्या ओब्लिक करके? NaCl। क्लियर है? सिंपल। और अगर ये रिएक्शन किसी को ध्यान नहीं आ रही है तो ये भी बता देता हूं, लास्ट रिएक्शन में आपने किया था लास्ट चैप्टर के अंदर, किससे रिएक्शन करवाई थी बताओ? बेंजीन, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड बनाने के लिए आपने किसकी रिएक्शन किससे करवाई थी? अरे बेंजीन की अभिक्रिया किस किस से करवाई थी? ये बेंजीन था, और इसकी रिएक्शन किससे किससे करवाई थी? NaNO2 और HX या Cl ले लो। फिर हमने क्या बताया था यहाँ पे कि इसमें से क्या हुआ था भाई, यहां से सबसे पहले ये निकल गया था बाहर, कौन सा? ये NaCl बाहर निकल गया था, और क्या बन गया था हमारे पास? HNO2 बचा था क्या? HNO2 बचा था, और HNO2 में से, सॉरी यहाँ पे हमने क्या लिया था? बेंजीन थोड़ी लिया था, एमीन लिया था, एनिलीन। क्या लिया था? एनिलीन। और एनिलीन की रिएक्शन वापस से किससे करवाई थी फिर? HNO2 से। इसमें से क्या किया था देखो, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाला था हमने, निकाला था, और ये रिएक्शन आपकी किस कौन से मीडियम में हुई थी? एसिडिक मीडियम में। किसमें हुई थी? एसिडिक मीडियम में। अरे पहले इसका दो H, इसके हाइड्रोजन और इसमें से ऑक्सीजन H2O बाहर निकाला था, फिर वापस किससे? HCl से रिएक्शन करवाई थी, फिर वापस से क्या निकाला था हमने?
एच, एच टू ओ निकाला था। और फिर उसके बाद हमें क्या प्राप्त हुआ था? बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का निर्माण हुआ था। बोलो, मतलब ये सारी चीजें एक तरह से कहें तो जो लास्ट चैप्टर में पढ़ चुकी हो वही रिएक्शन आपकी क्या हो रही है भाई? रिपीट हो रही है। क्या हो रही है? रिपीट हो रही है। बताइए यहां तक किसी को दिक्कत है? नहीं है। तो लास्ट रिएक्शन देखिए आपकी कौन सी है? क्यूमीन से। किससे? क्यूमीन से। क्यूमीन में देखो भाई कौन सी रिएक्शन है? क्यूमीन से। क्यूमीन क्या होता है सर? ये बेंजीन है तुम्हारा, और इस बेंजीन के ऊपर क्या जोड़ दें? प्रोपिल समूह जोड़ दिया। कौन सा? आइसोप्रोपिल समूह जोड़ दो तो क्या हो जाएगा? क्यूमीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? क्यूमीन। अब इस क्यूमीन का तुम्हें सबसे पहला काम करवाना है ऑक्सीकरण। क्या करवाना है? ऑक्सीकरण करवाना है। ऑक्सीकरण करवा दो भाई। ऑक्सीकरण करवाएंगे, इसका क्या करवा दें? ऑक्सीकरण। जैसे ऑक्सीकरण करवाएंगे तो यहां देखिए सबसे पहला इसमें काम होता क्या है कि ये जो आप कार्बन और हाइड्रोजन है यहाँ पे, कौन सा कार्बन और हाइड्रोजन, ये जो कार्बन और हाइड्रोजन है इन दोनों के मध्य क्या आ जाएगा? पेरोक्साइड बंध उपस्थित हो जाता है। क्या हो जाता है? इन दोनों के मध्य पेरोक्साइड बंध उपस्थित है हो जाता है। मतलब ऑक्सीजन को ऐसे तो लिख सकते हैं भाई अपन, यही तो होता है, यही होता है ना। अब इसको एक बंद को किधर भी ले जाओ, इधर ले गया तो एक पे क्या गया माइनस, दूसरे पे क्या गया प्लस। और इसको भी अगर मैं ऐसे लिख दूं, क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं? इसको ऐसे लिख दिया, ये लो, ठीक है। अब इसमें से बंद टूट जाएगा, बंद टूटेगा तो एक पे कार्बन, एक पे सॉरी एक पे पॉजिटिव और एक पे नेगेटिव, तो कौन से पे? ये नेगेटिव और ये, अब जोड़ दो ऑक्सीजन जोड़ना दोनों के बीच में, तो क्या बनेगा बोलो? ये देखिए सी ओ ओ और एच, बाकी ये जो जुड़ा हुआ है मेथिल समूह इधर और इधर भी मेथिल समूह जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब पेरोक्साइड बंध आ गया ना, यहाँ पे कौन सा बंध आ गया भाई? पेरोक्साइड बंध आ गया। कौन सा बंध आ गया? ये देखिए पेरोक्साइड बंध, और जहां पेरोक्साइड बंध आ जाता है तो ये वीक बॉन्ड होता है और ये सबसे पहले टूटेगा। और बंध टूटने तोड़ने से पहले आपको कौन सा बंध तोड़ना पड़ेगा? पेरोक्साइड बंध तोड़ना पड़ता है। अब पेरोक्साइड बंध तोड़ दो और इसका क्या करवा दो? हाइड्रोलाइसिस। क्या करवा दें भाई? जल अपघटन करवाया जाता है। क्या करवाएंगे इसका? जल अपघटन करवाएंगे। अब करवा दो भाई, यहां से तोड़ोगे तो आप तोड़ो इसको, ये कहां से टूटेगा? यहां से टूटेगा, यहीं से टूटेगा। और वाटर में से तुम्हें सबको पता है तो बताओ कहां पे क्या जोड़ना है, या फिर इसको ऐसा कर सकते हो, अगर ऐसा नहीं आ रहा तो आप ऐसा भी कर सकते हो भाई, इसको कैसे, ये बंद को कहां ले जाओ, सॉरी यहां सीधा ये ट्रांसफर कर दो यहां पे, ठीक है। यहां डबल बंद बन गया, क्या क्या हो गया, डबल बंद बन गया, क्या बन गया, डबल बंद बन गया। अब कार्बन की वैलेंसी चेक करो एक बार, बोलो कितनी हो गई, संभव है क्या, नहीं है, तो मतलब ये बंद क्या हो जाएगा, यहां चला जाएगा। अब आराम से देखो, अब हाइड्रोलाइसिस की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको, ऐसे भी कर बन रहा है सीधा सीधा है। अब देखो क्या बना, ये आपका बेंजीन, ठीक है, और बेंजीन के ऊपर यहां चार्ज कौन सा है, अरे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किए इसने तो नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा तो नेगेटिव पे जुड़ेगा कौन, बोलो पॉजिटिव। अब पॉजिटिव कौन से ऑक्सीजन पे, इस पे या इस पे, इधर वाले पे, इस ऑक्सीजन पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज वाला कहां जुड़ जाएगा, नेगेटिव चार्ज पे, तो ये जोड़ दो इसके ऊपर, क्या हो गया, ओ एच, ठीक है। अब देखो बाहर क्या निकल रहा है, बाहर क्या निकल रहा है, देखो यहां से देखिए एक आपका सी एच थ्री, ठीक है, कार्बन डबल बंद के साथ ऑक्सीजन जुड़ गया क्या यहाँ पे, तो ये लो कार्बन के साथ डबल बंद है ऑक्सीजन और सी एच थ्री। देखो सर ये तो आपका क्या बन गया, क्या बन गया भाई, फिनोल बन गया। और इधर देखिए सर ये क्या बन गया है, एसीटोन बन गया, क्या बन गया, एसीटोन बन गया। लो भाई बताइए आ गया समझ में, सिंपल सा एकदम। क्यूमीन क्या करना है, आइसोप्रोपाइल बेंजीन के ऊपर क्या जोड़ना है, आइसोप्रोपाइल समूह जोड़ दो तो क्या बन जाएगा तुम्हारा, क्यूमीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, क्यूमीन बन जाएगा। इसका क्या करवाना है, ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण करवाएंगे तो क्या बनेगा, कार्बन और ऑक्सीजन बंध के मध्य कौन सा बंध आ जाएगा, पेरोक्साइड बंध। कौन सा, ये देखिए पेरोक्साइड बंध। और पेरोक्साइड बंध जैसे ही टूटेगा, हाइड्रोलाइसिस के दौरान टूटेगा, और टूटेगा तो क्या बन जाएगा हमारे पास, फिनॉल और एसीटोन का निर्माण हो जाता है। तो ये चार मेथड थे आपके किसके, फिनॉल के निर्माण की विधियों के। क्लियर है, ठीक है। अब इसके साथ साथ थोड़ा सा और कर लेते हैं अपन, इसके भौतिक गुणधर्म भी कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए अब दोनों एक साथ ही कर लेते हैं, दोनों के भौतिक गुणधर्म दोनों के एक साथ ही आएंगे। किस किस के, आपने क्या क्या पढ़ लिया, एल्कोहल और और फिनॉल। और इस दोनों के क्या करेंगे, भौतिक गुणधर्म, इनके दोनों के क्या देखेंगे, भौतिक गुणधर्म देखेंगे भाई। अब भौतिक गुणधर्म में तुम्हें बताया था इंपॉर्टेंट दो चीजें हैं, कौन कौन से, एक तो कौन सा क्वथनांक और एक है विलेयता, ज्यादा से ज्यादा एक क्वथनांक और है विलेयता। तो क्वथनांक तो सबसे सबको याद हो गया वो, तो क्वथनांक का फॉर्मूला।
क्वथनांक बताओ सर, इसका फॉर्मूला याद करवाया था तुम्हें क्या? अणुभार समानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा? शाखित श्रृंखला। अब सीधी सी बात है कि अणुभार बढ़ेगा तो अणुभार बढ़ने के दौरान उनके मध्य वांडरवाल्स फोर्स बढ़ते हैं, वांडरवाल्स आकर्षण बल बढ़ेंगे, और जितना वांडरवाल्स आकर्षण बल स्ट्रोंग होगा उनको तोड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उतना ही ज्यादा टेम्परेचर है देना पड़ेगा, और जितना ज्यादा टेम्परेचर आपको देना पड़ेगा मतलब उसका क्वथनांक भी क्या होगा, उतना ही ज्यादा होता है। और दूसरी बात करता हूं शाखित श्रृंखला की, तो शाखित श्रृंखला में क्या होता है भाई तुम्हारा, शाखित श्रृंखला जितनी ज्यादा श्रृंखलाएं विभाजित होंगी तो उसमें क्या होगा, उसका सरफेस एरिया या पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाता है, कम हो जाता है। भाई जितनी श्रृंखलाएं होंगी उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और क्षेत्रफल जितना कम होगा उसका, उसके अणुओं के मध्य वांडरवाल्स आकर्षण बल क्या हो जाएगा, कम होगा, और कम होगा तो क्वथनांक भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसलिए सीधा सीधा अणुभार बढ़ने पे क्वथनांक का मान भी बढ़ता है, लेकिन उसमें श्रृंखलाएं, शाखित श्रृंखलाएं बढ़ने पे क्या बढ़ जाता है, बढ़ता है घटता है, घट जाता है, क्वथनांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। क्लियर है? अब एक चीज और देख लो इसके अंदर कि इनके समान <clears throat> कार्बन वाले जितने भी आपके एल्केन हैं, हाइड्रोकार्बन हैं, उनके कंपैरिजन के अंदर किसका ज्यादा होगा क्वथनांक, एल्कोहल और फिनोल का ज्यादा होता है। किस किस के कंपैरिजन में? जैसे अगर मैं कहूं एल्केन, एल्केन है, या फिर आप क्या कह सकते हो एल्किल हैलाइड है, तो इनके कंपैरिजन के अंदर क्या होगा, किसका, एल्कोहल और फिनोल का क्या रहता है, क्वथनांक है ज्यादा रहता है। अब एग्जाम्पल देने की जरूरत है क्या इसको, समझ जाओगे? अच्छा सर चलो तो आगे बताओ लास्ट, फिर एग्जाम्पल तो सिर्फ सबको पता है ना भाई, एल्कोहल में अगर एग्जाम्पल देना भी चाहे तो सिंपल से होते हैं, जैसे ओ एच, ये दूस, एक दूसरा दे दिया मैंने C H three C H two O H, तीसरा C H three C H two, sorry एक और बढ़ा देता हूं। देखो यहां से यहां अणुभार बढ़ रहा है क्या, देखिए एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन है। अब तीन कार्बन है तो क्या होगा रे, वांडरवाल्स आकर्षण बल बढ़ेगा और वांडरवाल्स फोर्स बढ़ेगा तो श्योर सी बात है क्या बढ़ेगा, क्वथनांक भी बढ़ जाता है। तो क्वथनांक का ऑर्डर क्या हो जाएगा इसमें, ये वाला हो जाएगा, कौन सा, ये वाला हो जाएगा। लेकिन अगर मैं इसको वैसा लिख देता, शाखित श्रृंखला के रूप में लिख देता तो पहला एग्जाम्पल लिखा मैंने, और मैंने ये लिख दिया सी एच थ्री, इसको ऐसा लिख दूं। अब बताओ भाई, अगर तुम्हें इसको कौन से क्रम में लिखना हो, कौन से क्रम में लिखना हो, आरोही क्रम में लिखना हो, तो बताओ आरोही क्रम किसका, क्वथनांक का, बॉइलिंग पॉइंट का आरोही क्रम बताइए। एक नंबर का आरोही, आरोही का मतलब बढ़ता क्रम, तो सबसे पहले किसको लिखोगे, सबसे कम वाले को। सबसे कम किसका होगा, जिसमें शाखित श्रृंखलाएं जितनी ज्यादा होंगी। तो यहां देखिए शाखित श्रृंखलाएं कितनी है, ज्यादा है, तो यहाँ पे तीन नंबर आ जाएगा सबसे कम वाले में। फिर इससे ज्यादा किसका होगा, दो नंबर का, और सबसे ज्यादा किसका होगा, एक नंबर का। तो साइन आपका क्या होगा यहाँ पे, ये लीजिए सर, ये ओके। और अगर तीनों में कंपैरिजन किया जाए, किस किस में, अपन जैसा चैप्टर चल रहा है अपना एल्कोहल, फिनॉल और ईथर, तो अगर तीनों का कंपैरिजन किया जाता है तो सर्वाधिक जो ईथर का है, ईथर का किसके, एल्कोहल और फिनॉल के बीच में आता है। क्या आता है, बीच में। मतलब अगर आपको कहा जाए ये एल्कोहल है और ये ईथर और ये आ गया आपका फिनॉल, ठीक है, तो सर्वाधिक किसका होगा, एल्कोहल का, फिर ईथर का और फिर है फिनॉल का। ये लीजिए सर, ओके। अब एक लास्ट पॉइंट बचा है आपका इसके अंदर, भौतिक गुणधर्म के अंदर, कौन सा, विलेयता। कौन सा है भाई, विलेयता। अब विलेयता के अंदर सीधी सी बात है भाई, विलय कौन होंगे, जल में विलय कौन होगा, जो हाइड्रोजन बंध बनाते हो। जितने ज्यादा हाइड्रोजन बंध बनाएगा, मतलब सीधा सीधा कह सकता हूं कि सोलेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी होगी, हाइड्रोजन बंध के। ये लो भाई, बस हाइड्रोजन बंध जितने ज्यादा होंगे उसकी विलेयता उतनी ज्यादा होती है। जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं एक, तो आप बताना किसकी विलेयता ज्यादा होगी और किसकी विलेयता कम होगी। जैसे मैंने कहा C S three, sorry C S three C H two और C H two O H, ठीक है, एक एग्जाम्पल। मैंने दूसरा एग्जाम्पल दिया आपको C H two, C H two और ये ओ एच और ओ एच। तीसरा मैंने दिया C H two, C H, C H two के तीनों के क्या लगा दो, हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा दो। ये तो पढ़ चुके नाम तो अपन। एथिलीन देखो ये तो नॉर्मल अल्कोहल हो गया, ये आपका क्या हो गया, एथिलीन ग्लाइकोल, और लास्ट वाला क्या हो गया, ग्लिसरीन। अब देखिए यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है तुम्हें, साफ साफ दिख रहा है क्या, क्या दिख रहा है साफ साफ कि यहाँ देखिए कितने, एक OH ग्रुप जुड़ा हुआ है, यहाँ कितने जुड़े हुए हैं, दो, और यहाँ कितने जुड़े हुए हैं भाई, तीन जुड़े हुए हैं। कितने जुड़े हुए हैं, तीन। और तुम्हें अच्छे से पता है कि ऑक्सीजन, देखो ये आपका वाटर का फॉर्मूला यही तो होता है, ये लो, और ये दो क्या होते हैं तुम्हारे, लोन पेयर। तो देखो ये दो तो सहसंयोजक बंध बना लेता है, और ये इसके साथ क्या बनाएगा, दो हाइड्रोजन के साथ क्या बनाएगा, हाइड्रोजन बंध बना लेता है। क्या बना लेता है, हाइड्रोजन। तो जितने OH ज्यादा ग्रुप होंगे, हाइड्रोक्सी ग्रुप जितना ज्यादा होगा उसकी विलेयता क्या हो जाएगी, उतनी ही ज्यादा हो जाती है। तो सर्वाधिक विलेयता बताओ किसकी होगी, तीन नंबर की, और फिर दो की, और सबसे कम एक की। तो साइन सब किधर लगाऊं इसका, ये लो सर, ये ऑर्डर हो जाएगा किसकी, विलेयता का क्रम हो जाएगा। तो फिनोल में भी क्या पाया जाता है, हाइड्रोक्सी समूह पाया जाता है, तो वो भी क्या होगा, जल में विलय होता है। क्लियर है? ठीक है, आज के लिए धन्यवाद।